प्रिश्री वीडियो में मैंने आपको सिखाए थी 1 to 10 लिखना जो कि कुछ आप पिर्टियों के द्वारा बताईए आपको अच्छी तरह से 1 to 10 लिखना आगया होगा तो आज मैं आपको बताने जाली हूँ लेकर मैं उससे पहले आपके पैरेंट से फिर से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मैं अपने बच्चों के साथ ही रहें कि आपके बच्चों भी बहुत ही नन्य मुलने हैं और मेरी बताय हुए इस वीडियो को देखें और उनको लिखने में उनकी सहायता करें तो आईए, हम लिखते हैं, यह है आपका 1 से 10 तर, जो कि मैंने आपको कल बताई की, यह 1 है, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 तो आज मैं आपको 11 सिखाने जाने हूँ, यह 1 है और ही 1 है, 1, 1, इसे हम पढ़ेंगे क्या? 1, 1, 11, 1, 1, 11, तो देखिए, मैं यहां कुछ बाक्स बनाई हूँ, जिसे आप भी अपने कॉपी में बनाएंगे इसी तरह से, और मैं एक बता रही हूँ, उसके बाद आप अपने कॉपी में बनाएंगे और उसे खुद से लिखने की प्रेटिस करेंगे, तो आईए, मैं बता फिर यहां एक प्वाइंट देंगे, और इस दोनों प्वाइंट को मिला देंगे, तो यह क्या बन गया, वन, फिर उसके तरह एक और वन एना लिखेंगे, एक प्वाइंट यहां, एक प्वाइंट यहां, और इस दोनों प्वाइंट को एक दूसरे से मिला देंगे, तो य 1, 1, 11, फिर इसकी तरह से यहां 1 लेखेंगे, पॉइंट लेके, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला देंगे, यह क्या बतिया है आपका, 1, और यह है 2, इसे 1 और 2, 1, 2, 12, तो यहां फिर कल मैं आपको बताई दिना, कि यहां पर 2 पॉइंट देंगे, इस तरह से और एक राउंड से पैसे बना देंगे, आधा राउंड और फिर एक पॉइंट यहां देंगे, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला देंगे, तो यह क्या बतिया, 2, तो 1, 2, 12, फिर 1, 3, 1, 3, 13, 1, 3, 13, आफि मेरे साथ बोलेंगे, तो यहां फिर उसी तरह बनाएंगे, पॉइंट देंगे, 1, और यहां 3, तो फिर यहां तो पॉइंट देंगे, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला देंगे, और फिर यहां बीच में एक पॉइंट देंगे, फिर इस पॉइंट से इस प काउंट से बना देंगे ये क्या बन गया? 3 तो इसे हम पढ़ेंगे 1, 3, 13 1, 3, 13 फिर है यहाँ 1, 4 जो की आपका लिखना सिखा था 1 और 4 1, 4, 14 तो फिर हम लिखते हैं यहाँ इस तरह से क्वाइट देखे 1 लिखे और फिर है 4 फिर एक यहाँ पउइंट देंगे फिर एक पउइंट देंगे और इसे एक सिदी लाएंग बना देंगे फिर यहाँ एक पउइंट देंगे और इस पउइंट से इस पउइंट को मिला देंगे और फिर एक पउइंट यहाँ देंगे इस पॉइंट से इस पॉइंट चाहिए यह क्या बने गया हमारा 4 तो यह 1, 4, 20 फिर हैं 1, 5 1, 5, 15 तो देखते हैं 15 पे असे लिखाता है 1 यहां 50 लिखे ने फिर वहीं 1 ही लिखना है पॉइंट देखे यहां 1 लिख दिये फिर 5 लिखेंगे यहां 1 पॉइंट देंगे फिर एक पॉइंट देंगे इस दोनों को मिला देंगे फिर एक पॉइंट देंगे और इसमें मिला देंगे और फिर यहां 1 पॉइंट देंगे फिर इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाएंगे और फिर यहाँ एक point देंगे और यहाँ से एक round state देंगे यह हो गया हमारा 1, 5, 15 फिर है 1, 6, 16 1, 6, 16 फिर उसी तरह से आपके 1 लिखेंगे इस point से इस point को भी लाएंगे, यह 1 हो गया फिर है 6 6 लिखना कल बताया थे हम आपको ऐसे तो point देंगे और फिर इसे एक round सा save देंगे और इसमें फिर एक छोटा सा round बनातेंगे यह क्या हो गया? 6 तो 1, 6, 16 1, 6, 16 फिर है 1, 7, 17 1, 7, 17 फिर बन लिखेंगे 1 और यहाँ फिर 7 लिखेंगे एक point यहाँ देंगे एक point यहाँ देंगे तोनो point को अच्छी तरह से मिला देंगे फिर एक point यहाँ देंगे फिर इस point से इस point को मिला देंगे यह बन गया अगा seven, तो यहां हो गया one seven, seventeen फिर one eight, eighteen one eight, eighteen फिर यहां one लिखेंगे इस्तरा से one और फिर यहां eight लिखेंगे गोल साशेख देंगे फिर यहांMarty बन गया अमारा eight तो यहां क्या हो गया? 1 8 18 फिर 1 9 19 1 9 19 तो दिखिए यहां फिर 1 लिखेंगे दू point दे करके a यह हमारा 1 हो गया फिर यहां 9 एक यहां point देंगे एक यहां point देंगे इस दोनो point गो a steady line बनाएंगे फिर इसमें एक round सा safe बनाएंगे फिर नीचे से यहाँ एक point देंगे but this point से इस point को मिला देंगे तो यह बन गया हमारा 1 line 19 अब यहाँ बच्चों 2, 0 2, 0, 20 0 अमने तो एक round सा safe बना देते हमें तो वो हमारा 0 बन जाता है तो यह हो गया 2, 0, 20 तो 2 लिखने आपको तो आती है यहाँ एक point देते हैं यहाँ एक point देते हैं और यह दोनों को round से बना देते हैं और यहाँ एक point देके इस point से इस point को मिला देते हैं तो यह हमारा 2 बन जाता है और यहाँ एक round से बना देते हैं तो यह होगी है जीरो तो टू जीरो प्रिंटी तो आप इस बॉक्स को अपने कॉपी में बनाएंगे और बना करके फिर से इसको देख देख के अपने से लिखने की प्रैपिस करेंगे तो आज आएगी आपको भी लिखना जाली है पिर अगे विडियो में मिलूंगे थाइगी